इस वीडियो में हम harishankar parsai की व्यंग्य धर्मिता पर चर्चा करेंगे कि उनकी कहानियों में व्यंग किस प्रकार मिलता है और भोलाराम जीव के परिप्रेक्ष्य में उनकी भाषा शैली पर चर्चा करेंगे। चलिए बढ़ते हैं और जानते हैं। इससे पहले MHD 3 से संबंधित जो महत्वपूर्ण वीडियोस हैं, जो आपकी परीक्षा के लिहाज से महत्वपूर्ण हैं, वो चैनल पर अपलोडेड हैं। आप MHD की playlist में जाइए और सभी वीडियोस को देखिए ताकि आप परीक्षा में बेहतर लिख सकें और अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं harishankar parsai की रचना धर्मिता और व्यंग के स्वरूप पर कि उनके काव्य में, उनकी कहानियों में किस प्रकार का व्यंग देखने को मिलता है। harishankar parsai के बारे में कहा जाता है कि वो एक माने हुए व्यंग्यकार थे। उनके बाद अभी तक उस उनकी टक्कर का कोई व्यंग्यकार नहीं जन्मा। परसाई ने स्वयं व्यंग विधा समृद्ध और विकसित की, या यूं कहें कि व्यंग महान ऊंचाइयों को उन्हीं के द्वारा स्पर्श कर सका, यानी कि उन्हीं के योगदान से व्यंग अपनी इस महानतम ऊंचाई तक पहुंच सका। यह कहा जाता है कि व्यंग और परसाई एक ही सिक्के के दो पहलू थे, किंतु ये सब कथन अलंकारिक हैं। इनसे परसाई को समझने में कोई भी मदद नहीं मिलती, क्योंकि महान प्रतिभाएं जैसे कि धीरेन्द्र वर्मा ने बहुत ही अच्छे ढंग से दर्शाया है, हमेशा ही प्रतिमान भंजक होती हैं। बने बनाए शास्त्रों से उनका काम नहीं चलता। यानी कि जो महान प्रतिभाएं होती हैं वो हमेशा प्रतिमान भंजक होती हैं। वो जो लीक बनी हुई है उस पर नहीं चलते, उसे तोड़ते हुए चलते हैं और उनका मूल्यांकन नई कसौटियों पर ही संभव है। परसाई से पहले व्यंग क्या था? जब व्यंग ही लोकप्रिय और स्वतंत्र विधा नहीं था तो उसका शास्त्र क्या बनता, उस पर आलोचनाएं क्या बनती, उस पर चर्चा क्या होती। परसाई ने आलोचकों की यह मुसीबत आसान कर दी, क्योंकि उन्होंने व्यंग विधा पर अपार रचनाएं की। उन्होंने स्वयं बार-बार अपने संग्रहों की भूमिकाओं में व्यंग को खोला और उस पर अपने विचार दिए। परसाई ने यह सही कहा कि हिंदी में एक आम रिवाज है, हम शोर मचाते हैं, हमारे यहाँ इस चीज़ का अभाव है और उस चीज़ का, यानी कि इस पार्श्व संगीत के हर पुस्तक इस दावे से फेंकी जाती है कि लोग लो अभागों, इसे अभाव की, इससे अभाव की पूर्ति हो गई, यानी कि कोई भी रचना लिखकर फेंक दी जाती है, लो जो अभाव था वो पूरा हुआ। दूसरी बात, वे समीक्षा शास्त्र के बारे में कहते हैं कि समीक्षा शास्त्र में कई प्रकार की आलोचना पद्धतियां लिखी गई। हिंदी में सबसे प्रचलित और लोकप्रिय पद्धति है अपनों की प्रशंसा और परायों की निंदा, यानी कि हिंदी की जो आलोचना विधा है उसमें अपनों की प्रशंसा और परायों की निंदा की जाती है, ऐसा परसाई जी कहते हैं। यह सच है, ज्यादातर लोग ऐसे हैं जो व्यंग का महत्व ही नहीं समझते, ना ही विधा के रूप में और ना ही स्पिरिट के रूप में। वे व्यंग से हास्य को ही अलग नहीं कर पाते। जहां भी वे व्यंग देखेंगे तो हास्य जरूर चिपका देंगे। बिना हास्य के वे व्यंग की कल्पना ही नहीं कर सकते, जबकि वास्तविकता यह है कि व्यंग जीवन से साक्षात्कार करता है, जीवन की आलोचना करता है, विसंगतियों, मिथ्याचारों और पाखंडों का पर्दाफाश करता है। मजाक एक बात है और उपहास बिल्कुल दूसरी बात है, यानी कि यहाँ मजाक और उपहास में भी अंतर हरिशंकर परसाई करते हैं। और उसमें भी दबे कुचले लोगों का उपहास, उसे भला व्यंग कैसे कहा जा सकता है। मगर विसंगतियों के भी स्तर और प्रकार होते हैं। आदमी कुत्ते की बोली बोले, यह एक विसंगति है, और वन महोत्सव का आयोजन करने के लिए पेड़ काटकर साफ कर दिए जाएं, यानी कि अब ये विडंबना देखिए कि आयोजन किसका हो रहा है, वन महोत्सव का, और पेड़ साफ करा के जगह खाली कराई गई है कि यहाँ पर वन महोत्सव का आयोजन होगा। जहां मंत्री महोदय यानी कि जो भी नेता हैं, गुलाब के वृक्ष की कलम रोपें, यह भी विसंगति है कि बड़े-बड़े पेड़ काट कर गुलाब के वृक्षों की कलमें लगाई जा रही हैं, लेकिन दोनों में भेद है। यों हंसी दोनों में आती है, यानी विसंगति की क्या हैसियत है या अहमियत है, वह जीवन में किस हद तक महत्वपूर्ण है, वह कितनी व्यापक है, उसका कितना प्रभाव है, ये सब बातें विचारणीय है। दांत निकाल देना इतना महत्वपूर्ण नहीं है कि किसी बात को देखे तुरंत हंस दिए, ऐसा परसाई जी कहते हैं। असल में लोग दो चीजें नहीं समझते, क्या है जिंदगी किस कदर कदर जटिल चीज है, उसमें खालिस हंसना या खालिस रोना जैसी चीज नहीं होती, यानी कि सिर्फ हंसा और सिर्फ रोया नहीं जा सकता। कई बार दोनों चीजें मिश्रित रूप में चलती हैं।
अच्छा व्यंग सहानुभूति का सबसे उत्कृष्ट और उच्चतम रूप होता है। परसाई इन दोनों चीज़ों को समझते हैं। वे सुधार के लिए नहीं लिखते, अन्यथा वे आर्य समाजियों की तरह के हो जाते, यानी कि वे सुधार करने की नीयत से नहीं लिखते, नहीं तो वे आर्य समाजी हो जाते। वे मार्क्सवादी हैं, इसलिए वे सुधार के लिए नहीं, बदलाव के लिए लिखते हैं। वे सिस्टम में सुधार नहीं चाहते, वे सिस्टम को ही बदलना चाहते हैं, यानी कि सिस्टम में परिवर्तन नहीं, सिस्टम का ही परिवर्तन चाहने वाले लेखक व्यक्ति रहे हैं, यानी कि वे मार्क्सवादी हैं। चेतना में हलचल मचाने के लिए इसलिए वे डरते नहीं हैं, न समाज से न राजनीति से। वे मानते हैं कि व्यंग लेखन एक गंभीर कार्य है और वास्तव में व्यंग लेखन एक गंभीर कार्य है। वे इस विसंगति को गहरे पकड़ते हैं, यानी कि अत्यंत गहराई से व्यंग लेखन को वे पकड़ते हैं। लेखक अपने युग की विसंगतियों को कितना गहरे पकड़ता है, उस विसंगति की व्यापकता क्या है और वह जीवन में कितनी अहमियत रखती है। मात्र व्यक्ति की ऊपरी विसंगति शारीरिक व्यवहार की या लहजे की एक चीज है और व्यक्ति तथा समाज के जीवन की भीतरी तहों में जाकर विसंगति खोजना, उन्हें अर्थ देना तथा उसे विरोधाभास से अलग करके जीवन से साक्षात्कार करना दूसरी बात। अच्छे व्यंग की पहचान यह है कि उसमें करुणा की अंतर्धारा होती है। चेखव की तरह, जैसे चेखव की एक कहानी है, क्या एक क्लर्क की मृत्यु, उनकी कहानी है चेखव की एक क्लर्क की मृत्यु। इस कहानी को पढ़ते पढ़ते हंसी आ जाती है, पर अंत में मन करुणा से भर उठता है। जिस जिस बात पर कहानी का ताना बाना बुना गया है वह यह थी कि थिएटर में एक बाबू नाटक देख रहा है, उसके ठीक सामने उसका बॉस बैठा है। बॉस के चांद हैं, बाबू को छींक आती है। बाबू को लगता है कि उसकी छींक के छींटे साहब की चांद पर पड़ गए हैं। वह घबराता है और इंटरवल में साहब से माफी मांगता है, साहब माफ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई, मैंने जानबूझकर गुस्ताखी नहीं की। अब मजा यह है कि साहब की चांद पर छींटे पड़े ही नहीं। वह नहीं जानता कि बाबू माफी किस बात की मांग रहा है, यानी कि उसके चांद पर छींटे नहीं पड़े और वह या वह इसे भी नहीं पता, उसे यह भी नहीं पता कि बाबू जो है, जो पीछे बैठा था व्यक्ति, उसे वह माफी, क्लर्क माफी किस बात की मांग रहा है। लेकिन वह उसे डांटता है, क्या बक लगा रखी है, भागो यहाँ से। इधर बाबू समझता है कि साहब ज़्यादा नाराज है।
साहब अधिकाधिक खींच कर भागता है, बाबू उसे और भी नाराज समझता है। यहाँ तक तो व्यंग का वातावरण रहता है, पर जब साहब उसे चपरासी से बाहर निकलवा देता है तब वह सोचता है कि अब नौकरी गई। यानी कि अब विसंगति देखिए, साहब को नहीं पता कि यह माफी किस बात के लिए मांग रहा है और उसे चपरासी से बाहर निकलवा देता है। तो अब वह सोचता है, क्लर्क सोचता है कि अब तो नौकरी गई, मेरी बीवी, तीन बच्चे, इनका पालन कैसे होगा। इसी घबराहट में वह घर जाता है, कुर्सी पर बैठता है और उसके प्राण निकल जाते हैं। यहाँ पर अगर जो साहब थे, जो अधिकारी महोदय थे, वो सिर्फ इतना पूछ लेते कि क्यों जो है तुमने माफी मांगी, तब सारी बात सुलझ जाती। लेकिन ये एक तरीके से नौकरशाही पर तीव्र व्यंग व्यंग्यकार ने, परसाई जी ने किया है। इसी प्रकार यहाँ पे एक कैसा करुण और मार्मिक चित्रण यहाँ पर लेखक ने किया है। इसी तरीके से अब हम इसकी भाषा शैली पर बात करते हैं और वहाँ पर देखेंगे किस तरीके का व्यंग यहाँ पर हुआ है। इसको भाषा शैली के व्यंग को और ये जितनी अभी चर्चा की हमने, इसको मिलाकर आप बेहतर उत्तर व्यंग से आने वाले उत्तर को लिख सकते हैं। क्योंकि अगर bholaram ka jeev कहानी से प्रश्न पूछा जाता है तो या तो भाषा शैली से पूछा जाता है या तो व्यंग से पूछा जाता है। पिछले पांच प्रश्न पत्रों में इससे बाहर से इससे प्रश्न नहीं आया है bholaram ka jeev से। तो भाषा शैली, इसमें व्यंग का सटीक प्रयोग हमें देखने को मिलता है bholaram ka jeev कहानी में। सबसे पहले हम वर्णन की भाषा को लें तो देखते हैं कि उसमें कुछ अवधारणात्मक शब्दों का प्रयोग किया गया है तथा सारी बीभत्सता को एक एक एक्शन में उभारा गया है। जैसे कि यह कहना कि धर्मराज लाखों वर्षों से असंख्य आदमियों को कर्म और सिफारिश के आधार पर, कर्म और सिफारिश के आधार पर स्वर्ग या नरक में निवास स्थान अलाट करते आ रहे हैं। यानी कि या तो कर्म अच्छे होंगे या तो तुम्हारी पहुंच होनी चाहिए, तुम्हारी सिफारिश अच्छी होनी चाहिए, तभी स्वर्ग में या नरक में स्थान मिल पाएगा। यहाँ साफ है कि धर्मराज एक दफ्तर के बड़े बाबू या ज़्यादा से ज़्यादा अधिकारी प्रतीक होते हैं। सिफारिश और अलॉटमेंट से उनकी स्थिति नौकरशाही के यथार्थ को पूरी तरह व्यंजित करती है। यानी कि ये व्यंग तत्कालीन भ्रष्ट नौकरशाही पर किया गया है। और एक दफ्तर का सीन उद्घाटित होता है और धर्मराज का लोभ देखिए, दोनों बराबर यहाँ दिखाई देता है। हूबहू जो हालत क्लर्क की होती है वही चित्रगुप्त की भी है यमराज के दरबार में। हम देखते हैं चित्रगुप्त बार बार चश्मा पोंछ, बार बार थूक से पन्ने पलट, रजिस्टर पर रजिस्टर देख रहे हैं। यहाँ दिव्यता का नामो निशान नहीं। और यही सेम चीज, सेम स्थिति एक क्लर्क की होती है, एक बाबू की होती है, वह भी चश्मा पोंछता है ताकि साफ दिख सके और दिन भर फाइलों में उलझा रहता है।
यथार्थ की दूसरी प्रस्तुति, जैसे चित्रगुप्त धर्मराज को सूचित करते हुए कहते हैं, महाराज आजकल पृथ्वी पर इस प्रकार का व्यापार बहुत चलता है। लोग दोस्तों को कुछ चीज़ें भेजते हैं और उसे रास्ते में ही रेलवे वाले उड़ा लेते हैं। ये कहानी के अंदर आपको देखने को मिलेगा। आप एक बार इस कहानी की समरी जरूर देखिएगा और पूरी कहानी भी चैनल पर अपलोडेड है, उसको जरूर एक बार सुन के जाइएगा। अगर आप समरी देख लेंगे तब भी आपका काम चल जाएगा, ताकि अगर आपके पास कहानी क्लियर रहेगी तभी आप बेहतर उत्तर लिखने में सक्षम हो पाएंगे। चलिए देखते हैं आगे। तो चित्रगुप्त कहते हैं, महाराज आजकल पृथ्वी पर इस प्रकार का व्यापार बहुत चलता है। लोग दोस्तों को कुछ चीज़ें भेजते हैं और उसे रास्ते में ही रेलवे वाले उड़ा लेते हैं। हौजरी के पार्सल के मोजे रेलवे अफसर पहनते हैं। मालगाड़ी के डब्बे के डब्बे रास्ते में कट जाते हैं। एक बात और हो रही है, राजनैतिक दलों के नेता विरोधी नेता को उड़ाकर बंद कर देते हैं। कहीं भोला राम के जीव को भी तो किसी विरोधी ने मरने के बाद दुर्गति करने के लिए नहीं उड़ा दिया। यानी कि भोला राम का जीव जब मरने के बाद वहां नहीं पहुंचता तब चित्रगुप्त इस प्रकार की बात कहते हैं। और यथार्थ की तीसरी प्रस्तुति की बात करें तो पृथ्वी तल की सूचनाएं ऊपर भेजने की जगह पर लोक में ही मृत्यु लोक की छटा दिखलाई जाए। जैसे कि नारद जी धर्मराज से पूछते हैं कि क्या नरक में निवास स्थान की समस्या अभी हल नहीं हुई? तो धर्मराज ने कहा, वह समस्या तो कभी की हल हो गई। नरक में पिछले सालों में बड़, बड़े गुणी कारीगर आए हैं, कई इमारतों के ठेकेदार हैं जिन्होंने पूरे पैसे लेकर रद्दी इमारतें बनाई। बड़े बड़े इंजीनियर भी आ गए हैं जिन्होंने ठेकेदारों से मिलकर पंचवर्षीय योजनाओं का पैसा खाया। ओवरसीयर हैं जिन्होंने उन मजदूरों की हाजिरी भर का भर कर पैसा हड़पा जो कभी काम पर गए ही नहीं। और इन सब ने मिलकर स्वर्ग में या नरक में कई इमारतें तान दी, बहुत जल्दी कई इमारतें खड़ी कर दी। यहाँ हम देखते हैं कि पारंपरिक संवाद की भाषा में भी यथार्थ का ही दबाव और प्रभाव यहाँ दिखाई देता है। अर्थात धर्मराज या चित्रगुप्त या नारद कोई तत्सम शब्दावली का प्रयोग नहीं करते, व्यंग में भी नहीं। यानी कि भाषा कैसी है, तत्सम बिल्कुल भी नहीं है। लिहाजा वातावरण दैवी न बनकर लौकिक ही बन जाता है। यही कारण है कि यथार्थ की तीव्रता यहाँ विद्यमान है, यानी कि यथार्थ यहाँ पे तीव्र रूप से विद्यमान है। उसकी आंच में पिघलकर जो सौंदर्य प्रतिमा यहाँ ढल रही है वह कैसे ढलती फिर? यमदूत को देखते ही जब चित्रगुप्त चिल्लाते हैं, अरे तू यह, तू कहाँ रहा इतने दिन? तो यमदूत कहता है कि आज तक मैंने धोखा नहीं खाया था, पर bholaram ka jeev मुझे चकमा दे गया। तब धर्मराज क्रोध से बोले, अब क्या बोले क्रोध से उसे देखो, मूर्ख, जीवों को लाते लाते तू बूढ़ा हो गया, फिर भी मामूले बूढ़े आदमी के जीव ने तुझे चकमा दे दिया। अब यहां देखें तो यह वही भाषा है जो किसी दफ्तर में सुनी जा सकती है। इस तरह हमारे अपने युग का वातावरण यहाँ साक्षात विद्यमान हो जाता है, एकदम जीवंत। ऐतिहासिक पौराणिक दृश्य में तत्सम भाषा के प्रयोग से यह ना हो पाता जो कि यहाँ आम बोलचाल की भाषा से हुआ है। धर्मराज ऑफिस सुपरिटेंडेंट की तरह कहते हैं चित्रगुप्त से, तुम्हारी भी रिटायर होने की उम्र आ गई है। इंजीनियर, ओवरसीयर, ठेकेदार, इमारत, रद्दी, पैसा, खाना जैसे शब्द हमारे यथार्थ की ही सशक्त अभिव्यक्ति है। देखिए, जैसे हम हिंदी के शब्दों का प्रयोग करते हैं, जैसे अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग करते हैं, ठीक वैसा प्रयोग हमें इस कहानी में देखने को मिलता है। संवादों की अत्यंत संप्रेषणीय भाषा के साथ ही लेखक स्वयं द्वारा प्रयुक्त वर्णन की भाषा का तालमेल इतना बेहतरीन करता है कि व्यंग की शक्ति उभर कर सामने आ जाती है। जैसे एक उदाहरण देखें तो नारद भोलाराम का मकान पहचान गए, या यह कहना कि वहां से चलकर नारद सरकारी दफ्तर पहुंचे, या नारद बड़े साहब के कमरे में पहुंचे। इन सभी वाक्यों को देखा जा सकता है। परसाई की विशेषता यह है कि केवल आर्थिक, राजनैतिक या सामाजिक कोई एक परिस्थिति या दृश्य चुनकर वे एक ही रचना में कितने ही क्षेत्रों में व्याप्त नीचताओं पर प्रहार करते हैं। जो भ्रष्टाचार है, भ्रष्ट आचरण है, उस पर प्रहार करते हैं। उनकी व्यंग की तलवार कभी म्यान में नहीं रहती, हाथ हमेशा मूठ पर ही रहता है कि कहाँ मौका मिले और व्यंग रूपी तलवार घुसा दी जाए। उनके परिवार से भेंट करने पर नारद ने यह पता लगाने की कोशिश की कि bholaram ka jeev कहाँ लगा हो सकता है, यानी कि bholaram ka jeev इस समय कहाँ हो सकता है। वे पूछने लगे, माँ या तो बताओ कि यहाँ किसी से उनका विशेष प्रेम था जिसमें उनका जी लगा हो। तो पत्नी उनकी जवाब देती है कि बच्चों से ही प्रेम होगा। फिर नारद पूछते हैं कि नहीं, किसी स्त्री से प्रेम रहा हो तो इस पर उनकी भोला राम की पत्नी उनको डांट लेती है। अंत में उन्हें पता चलता है कि पेंशन के कारण, पैसा रुका होने के कारण वो दफ्तरों के चक्कर काटते रहे। तो अंत में नारद जी को समझ आता है शायद वहां से बात बने, चलो पेंशन ही लगवा देते हैं इनकी, वो पैसा ही दिला देते हैं जो भोला राम का है। तो वहां पे जाकर bholaram ka jeev उन्हें मिलता है। पूरी रचना इस कदर कसी हुई है, हम देखते हैं पूरी कहानी कि व्यंग की मार सांस नहीं लेने देती, यानी कि हर जगह हर प्रत्येक पंक्ति में व्यंग मिलता है, लेकिन कला का हाथ कहीं भी यथार्थ नहीं छोड़ता। व्यंग और यथार्थ एक साथ चलता है और यह महारत तभी हासिल हो सकती है जब जीवन अनुभव और अध्ययन की गहरी पैठ यानी कि गहरी सामंजस्यता हो, यानी कि गहरा सामंजस्य हो अनुभव और अध्ययन में। भाषा की चुस्ती यानी कि भाषा की सटीकता भी यहाँ देखते ही बनती है। उदाहरण लें, जैसे नारद ने पूछा उस पर इनकम टैक्स तो बकाया नहीं था, हो सकता है कि उन लोगों ने रोक लिया हो। तो चित्रगुप्त ने कहा इनकम होती तो टैक्स होता, भूखमरा था। अब यहाँ भूखमरे से अधिक सटीक कोई अन्य शब्द हो ही नहीं सकता। लोक प्रचलित अत्यंत सशक्त व्यंजना परक मुहावरा यहाँ पर अपने को दिखाई देता है और इस प्रकार भाषा की दृष्टि की अभिव्यक्ति है उनके कहानी में। एक यथार्थवादी दृष्टि ही यथार्थ परक भाषा का प्रयोग कर सकती है, जो कि परसाई जी के पास थी। जो दृष्टि जितनी ही समाज विरोधी होगी उसकी भाषा उतनी ही संकेत परक होगी, क्योंकि यहाँ पतनशील समाज का पोस्टमार्टम लेखक का लक्ष्य है। वह इस पतनशील भ्रष्ट समाज का, नैतिकताहीन समाज का पोस्टमार्टम कर देने वाला लेखक है। परसाई जी व्यंग के उपयोग द्वारा जीवन के यथार्थ को अभिव्यक्त करने में सक्षम है, इसकी एक वह सफल अभिव्यक्ति करते हैं। तो इस प्रकार ये हमने उनकी व्यंग दृष्टि देखी, उनकी भाषा शैली देखी। अगर भाषा शैली पे पूछता है या व्यंग दृष्टि पर पूछता है तो आपको कुल मिलाकर यही लिखना है। इससे आपको अच्छे अंक मिलेंगे और आप यहाँ से प्रश्न आएगा और इसको आप लिखेंगे तो आपको बेहतर अंक मिलने की संभावना रहेगी। इस लेक्चर को एक दो बार डेढ़ गुनी स्पीड करके भी आप सुन सकते हैं, 1.5 पे करके सुन सकते हैं, ताकि आपको चीज़ें कंठस्थ रहें। उदाहरण देने की कोशिश करिएगा ताकि बेहतर पकड़ आप अपनी उत्तर पुस्तिका पर बना सकें। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। बेहतर exam दीजिएगा, अच्छे से लिख के आए। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। धन्यवाद।